यह जून 2016 है और इस वक्त मैं हंग्री में हूँ, जो मध्य यूरोप में है मुझे यहाँ एक महत्पूर्ण रोचक विकास को देखने के लिए आमत्रित किया गया है लेकिन पूर यूरोप में महत्पूर्ण ऐसी कौन सी रोचक और अपरतिम बात है हंग्री वैसे तो एक छोड़ा सा देश है, जिसकी आबादी लगवग एक करोड है किन्तु हंग्री का समाज भी बटा हुआ है यहाँ विशश अधिकार हैं और अधिकार हीन लोग भी हैं यहां कोरे हंगेरियन हैं और रोमा लोग भी हैं और इन लोगों ने डॉक्टर अमबीटकर को खोजा है ऐसा लगता है कि डॉक्टर अमबीटकर भारत से हजारों मील की यात्रकर यहां तक पहुची हैं मैं यहां उस समाज के लोगों से मिलने आया हूँ जिनोंने डॉक्टर अमबीटकर को अपने आधर्श की रूप में अपनाया है मैं डॉक्टर अमबीटकर स्कूल हंगरी के संस्थापक यानोश से मिला उन्होंने मुझे अपना स्कूल देखाया अंदर प्रवेश करते ही मैंने डॉक्टर अम्बेटकर की प्रतिमा देखी मैं उसे ताकता ही रह गया यानुस ने बताया कि यह डॉक्टर अम्बेटकर की प्रतिमा भारती राजदूत ने उन्हें भेटती है पूरे हंगरी में डौक्टर अमबेटकर की यह एक मात्र और पहली प्रतीमा है भारती दूतावाद से हमारे समन्ध बहुत ही अच्छे हैं भारत के नई राजदूत सबसे पहले डौक्टर अमबेटकर आई स्कूल में आए उन्होंने डॉक्टर अंबेटकर की मुर्ती हमारे स्कूल को भेट की जो अभी भी हमारे स्कूल में लगी है और सचमुच हमें गर्व है कि पूरे यूरोप में डॉक्टर अंबेटकर की यह पहली प्रतिमा है मेरा जन्म एक बहुत ही गरीब जिपसी बस्ती में हुआ हम साथ भाई बहन हैं हम एक बहुत ही छोटे से घर में रहते थे हमारी एक छोटी सी रसोई एक कमरा था और जिसमें हम नौ लोग रहते थे और जिपसी लोग यदि अपनी प्रात्मिक सिक्षा पूरी करते हैं तो ठीक है वो फैक्टरी में काम पर जा सकते हैं और अगर हम अपनी प्रात्मिक सिक्षा पूरी नहीं भी कर पाते तब भी हम फैक्टरी में काम पर जा सकते हैं यूरोप में जिपसी होना वास्तों में बहुत बुरी बात है क्योंकि गोरे लोगों के मन में हमारे प्रती बड़ी गलत धारणा है जो सही नहीं है सभी जिपसी ओसे बद्बू नहीं आती सभी जिपसी गंदे नहीं रहते ना सभी चोरी करते और छूड बोलते हैं और ना जाने क्या क्या उन्हें नहीं मालोग आम जिपसी कैसे जीवन जीते हैं और वे हमसे मिलना भी नहीं चाते उदारन के तोर पर अगर आप इस गाउं को देखते हैं तो दूसरे गाउं जैसा ही है ये गोरे लोग जिपसीों से कभी नहीं मिलते उनका कोई सम्मंध मित्रता जैसी कोई बात नहीं है वे इस पुर्वाग्रा से ग्रसित हैं कि हंगेरियन होने का मतलब क्या है और जिपसी होने का मतलब क्या है लेकिन उन्हें सच्चाई का पता नहीं है एक रोमा या जिपसी होने के नाते मेरा चन में एक जिपसी बस्ती में हुआ और उस भेदावेश से मुझे काफी जूचना पड़ा केवल स्कूल में ही नहीं तो जहां भी मैं गई वहां मैंने देखा कि किस तरह से जिपसी के लोगों के साथ दुर्वेवार करते हैं जो हम तैक नहीं कर सकते भीदबाओ नहीं करना चाहिए उधारन के लिए हमारा रंग भाशा लिंग या इस तरह की बाते हैं इसलिए मैंने तैकिया कि जब तक मेरा जीवन है तब तक मैं मेरे जैसे परिस्तिती में पैदा हुए लोगों को मदद करती रहूंगी जिपसी या रोमा और हंगिरियन लोगों में या जो रोमा नहीं है इन लोगों में बहुत बड़ा फर्क है उधारन के तोर पर एक बार मैं रेस्टरेंट में चला गया और उन्होंने मुझे बताए कि आप यहां खाना नहीं खा सकते क्योंकि हम जिपसीओं को हमारे रेस्टरेंट में खाना नहीं देते यहां 900 लोग रहते हैं बच्चे पैदल ही स्कूल चले जाते हैं वें गर्मियों की कड़ी धूप में या कड़ी सर्जियों में 3 किलोमेटर पैदल ही स्कूल चले जाते हैं हमारे चाल में 30 कोठरिया है जो रहने के काबिल नहीं है फिर भी हम उनका उपयोग रहने के लिए करते हैं कि यहाँ पानी और विजली नहीं है इन घरों में करीब 300 लोग रते हैं हमारे कोई प्रतिनीधी नहीं है इसलिए हमारे साथ कुछ होता है तो हमारी बात कोई नहीं सुनता है क्योंकि हमारी बात रखने वाला कोई नहीं है मुझे लगता है कि हमारे साथ भेदबाव होता है वे चाहते हैं कि हम उनसे दूर छुपे रहें वे हमें छुपाना चाहते हैं ताकि हम उनके रास्ते में ना आएं क्या बताओं मैं तब प्रॉड था जब मैंने माद्यमेक स्कूल में प्रवेश लिया सामनित लड़के रड़किया जब माद्यमेक स्कूल जाते हैं तब वे 14 साल के होते हैं मैं 22 का था ये समझना मेरे लिए बेहद रोचक था कि इतने गरीब जिपसी वेक्ती भी स्कूल में पढ़ाई कर सकते हैं मैं सचमुच ये नहीं जानता था कि माद्यमेक स्कूल क्या होता है क्योंकि मेरे सामने ऐसा कोई उधारन नहीं था मेरे कक्षा में 18 विद्याती थी जिसमें मैं अकीली ही जिपसी थी मेरे एक सिक्षक मुझे एक ग्रेट दे रहे थी जो कि हंगेरी में सबसे खराब ग्रेट होता है मैं बहुत ज्यादा निराश हो गई मैं सोचने लगी मेरे बाकी बचे इतने ही सवाल सही है मैं उन से मिलने गई वे सीनियर टीचर थी लेकिन मैंने उन से कहा माफ कीज़े सर किन्तु मैं ये जानना चाहती हूँ कि आपने मुझे एक क्यों दिया आपने पार्ट में जो कुछ सिखाया वह और मेरी पुस्तक में भी मैंने पढ़ी है फिर मैंने कौन सी गल्दी की उसने सहस्ता से कहा आप मेरे क्रास में एक लोते जिपसी हो और आपको अपना ग्रेट पढ़ाने के लिए दूसरे विध्यारतियों से दसकुना ज्यादा जानना ही होगा मुझे सच में बहुत बुरा लगा और मैंने अपने पीपर फेक दिये और कमरे से बाहार निकल गई इसलिए किसी जिपसी को माध्यमिक स्कूल या यूनिवर्शिटी में एक अच्छा विध्यारती बनना इतना आसान नहीं होता ये इसलिए भी आसान नहीं है क्योंकि अगर आप माध्यमिक स्कूल में जाते हैं तो आपको दूसरे जिपसी दिखाई नहीं देते हैं यह बहुत आसान है पहचानना कि यहां जिपसी कौन है क्योंकि हमारा रंग सावला होता है और अगर आप अपने माध्यमिक स्कूल या यूनिवर्सिटी की कक्षा में बने रहना चाहते हैं तो गोरे बच्चों से दो गुना जादा पढ़ना पड़ेगा क्योंकि वे आप पर भरोसा ही नहीं करते हैं मेरे लिए स्कूल का पहला सब्ता बहुत ही मुश्किल सा भी था क्योंकि मैंने किसी से बात ही नहीं की थी मेरे कोई मित्र नहीं थे और मैंने उनसे बात नहीं की थी मैं उनसे बात नहीं करना चाहता था और वे भी मुझसे बात नहीं करना चाहते मेरे पहली कख्षा में हमारा जूडो का क्लास था और मेरे पास जूडो करने के लिए कोई ड्रेस नहीं था और मैंने अपने टीचर से विंती की कि शायद आप मुझे जूडो का ड्रेस दें और उन्होंने वो ड्रेस मुझे दिया लेकिन उसे क्लास रूम में ले आया और मुझे कहा कि वो मुझे सभी के सामने वहीं पहनना होगा वहां के वर लड़के ही थे किन्तु छोटे गाउं से आने की वज़े से मैं शर मिला था और मैंने कहा कि क्या मैं से चेंजिंग रूम में बदल कर आ सकता हूं क्या उन्होंने कहा नहीं ये आपको अभी यहीं पहनना होगा और मैंने उन्हें बताया नहीं, मैं नहीं करूँगा और उन्होंने मेरी पिटाई कर दी, उन्होंने मुझे एक थपड मारी हाँ, ऐसे थपड मारी, मुझे उसी कक्षा में रुकना पड़ा और उन सभी के सामने ही कपड़े बदलने पड़े I had to dress up in front of everybody मेरा पुराना हाई स्कूल बहुत यही बुरा था मेरा परिवार अमेर नहीं है, हम गरीब है मेरे पिता अक्सर बेरुजगार रहते थे क्योंकि वे जिपसी है इसलिए यदि उन्हें काम करना ही है तो उन्हें परदेश में जाना पड़ता है जब मैं उस पराने स्कूल में थी, वहाँ जब मैं उदास होती थी तो उन्हें लोगों को बहुत खुशी होती थी क्योंकि वो मुझे परिशान देखने में मज़ा लेते थे वो बहुत बुरा था हंगरी की जनसंख्या में चवदा से अठारा साल के युवा असी परतिशत होंगे जो सेकंडरे स्कूल की अंतीम परिछा दे चुके हैं लेकिन अगर आप जिपसी एरिया में जाते हैं तो आपको यह 80 परतिशत देखने को नहीं मिलेगा बलकि आप पाएंगे एक परतिशत से भी कम यह बहुत बड़ा अंतर है उसी देश में उसी शहर में उसी गाउं में यह बहुत भेंकर रिशती है कोई बड़ा सदमा जिपसी समाज की अवस्था भारत के दलितों जैसी है व्यभारिक रूप में वे दूसरों के लिए बंद है और सलिये यह वास्तों में संभाव नहीं है कि जो जिपसी करके जन में है वो अपनी कभी भी जाती को छोड़ नहीं सकते हैं अगर आप जिपसी एरिया में रहते हैं तो ये निश्चित है कि आपका जीवन प्रात्मिक स्कूल या उससे भी कम पढ़कर आम लोगे की तरह काम करते और सड़क पर मर कर खत्म हो जाएगा इससे ज़्यादा कुछ नहीं तब मैं सेकंडरी स्कूल की अंतीम पक्षा में था जब उसने मुझे एक किताब दी डॉक्टर अंबेटकर के जीवन से सम्मन दित वो शायद अंग्रेजी में नहीं वो फ्रेंच भाषा में थी और तीबोर और मिकलोस जो की धममित्र है उन्होंने मेरी सहता की उन्होंने मेरे लिए डॉक्टर अंबेटकर के जीवन समंधी कुछ पन्नों का अनुवाद किया और मैंने वो पढ़ा फिर बुद्धिष्ट क पूरे यूरोप में हमारे भहुत से बौध मित्र है अधित्तर हंगरी में है किन्तु हमने कभी भी डॉक्टर अंबेटकर जी का नाम नहीं सुना था डॉक्टर अंबेटकर की जीवनी पढ़ने के बाद मुझे सच मुझे बहुत खुशी हुई क्योंकि मुझे कोई मिल गया था जो हमारे जैसा ही है जो उसी तरह लड़ रहा है जैसी लड़ाई हम अपने काम में लड़ रहे हैं मैं जिपसियों और दलितों के बीच काफी हद तक समानता देखता हूँ उदारन के लिए उनकी परिस्थेतियां सरकार के साथ उनके संबंध और यदि उन्हें मौका मिलता है तो वे अपने जीवन को किस तरह से बदलना चाहते हैं जिपसी लोग मूलते हैं भारत से ही आए हैं और यदि आप सडकों पर चलते हैं और इदर उदर देखते हैं तो आपको जिपसी लोग दिखाई देंगे और यदि आप किसी योरोपियन को भारती व्यक्ति की और जिपसी व्यक्ति की फोटो दिखाते हो और उनसे पूछते हो कि इनमें जिपसी कौन है और कौन नही तो वे सही निर्ड़ नहीं ले पाते कि कौन जिपसी है कौन नहीं जिपसी वो हर्णाथ जब मैं इगूर से मिला और उससे बात की तो मैं आश्चेर चकित हो गया उनके मात्र भाषा में से कई शब्द मुझे मिले जो हिंदी भाषा से काफी मिलते जुलते थे जुलते हों थार्णाथ जैष्टार प्यार मैं लुटपा जो हैंग्या शुलते वासे कई jetzt में लुटते कौने जुटा इंगे when हैंगे हैंगे ? हमारे बुद्धिष्ट कॉलेज में एक सिक्षक थे जो भारत गए थे 2003 या 2004 मुझे याद नहीं और वे सुबुती से मिले थे और सुबुती ने तीरतन बौध महासंग के महाराष्ट राज में काम के बारे में बताया और मेरे सिक्षक समझ गए कि सुबुती वही काम कर रहे हैं जैसे तिवोर और मै दक्षिन पस्चिम हंगरी में करते हैं और उन्होंने सुबुती को मेरा इमेले डिस दे दिया उस बड़े आंधुलन को मिल पाना हमारे लिए एक बड़ा अविश्कार जैसा था मेरे मन में भी गहरी इच्छा हुई भारत जाने की और मैंने उनसे कहा कि कृपिया मुझे भी बुला हैं क्योंकि मैं भी देखना चाहता हूँ आपके महराष्ट के काम को और उन्होंने 2005 में मुझे अर्थिबॉर को भारत बुलाया टासल फाइव वेल्कम वेल्कम हम नाकपूर में एक बड़ी शीविर में गय थे वह धमकरांती शीविर था वह जो चण था जब हमने निर्णे लिया कि हम इस आंदुलन का एक हिस्सा बनना चाहेंगे में त्री रत्ने बाध्य माहसंग के के लोगों से मिली और हमें सोचा कि डॉक्टर अम्वीटकर का आतरश और सिक्षा और उनके जीवन की अनुभाव का इस्तमाल हम हमारे लोगों को सक्षम बनाने के लिए कर सकते हैं और वे यह जान चाहेंगे कि मेरा अपना जीवन बदलना मेरे हाथ में है और मैं जब चाहूं चीजों को बदल सकती हूं और मैंने देखा हमारे दलित मित्र नेतित कर रहे हैं कई कई संस्थाओं का उनके उनके बहुत सारे लड़कियों के होश्टेल लड़कों के होश्टेल बलकि कॉलेज भी हैं मिलिन कॉलेज भी मैं वहाँ गया था और क्या बताओं मैंने सब कुछ पा लिया मैंने जैसे मैंने सारा घ्यान पा लिया ए भगवान ये सब यहां मैं जान गया कि मेरे लोगों और संस्थाओं में जो कमी थी वो यहां मिल गई क्योंकि यहां डॉक्टर अम्बेटकर के रूप में बहतरिन आदर्श हैं हम अब डॉक्टर अम्बेटकर को नहीं देख पाते किन्तो उनके अनुयाईयों को दलित समाज से आए बौद्धों को देख सकते हैं हम यह देख पाए हैं कि वे नए स्कूल शुरू कर पाए नए बालवाडिया नए विश्व विद्याले और यदि वे यह सब भारत में कर सकते हैं तो हो सकता है कि हम इन बातों को हंगरी में भी जिपसियों के लिए कर सकते हैं और हमें विश्वास है कि हम ये कर पाएंगे और जब मैं महाराष्ट राज में गया तो वहां अपने दलित बॉद्ध मित्रों से मिला और मैंने देखा कि बॉद्धधम में वे क्या करते हैं उनके लिए बॉद्धधम क्या है और उस समय मैंने महसूस किया कि मैं इसी तरह का बॉद्धिष्ट बनना चाहता हूँ और इसी तरह का बॉद्धधम मैं हंगरी में अपने लोगों के साथ बाटना चाहता हूँ मैं स्वयम को उनका ही सदत से समझने लगा था क्योंकि हम एक जैसा काम करते हैं वे मेरे जैसे या जानोज जैसे या फिर मेरे घर के अन्य जिपसियों जैसे दिखते हैं ये सही में एक चमतकार ही है कि दलित बहुत लोगों ने विशेशतार पर महाराश्ट्र में अपने आंदूलन में वे क्या करते हैं ये देखना हमारे लिए बहुत ही पेड़ा दाई है और ग्यान की उग्रत्थी है 6 दिसंबर को मैं भारत में ही था वहां मैं अनेक लोगों से मिला जो डॉक्टर मेटकर जी में बड़ी आस्था रखते हैं उनके मार्ग का अनुसरन करते हैं बहुत सारे लोग हैं जिन में मुझे सच्चाई दिखाये दी और मुझे लगा कि मुझे भी उनका अनुसरन करना चाहिए हम चाहते थे कि इस आंदूलन से जुड़े और चनवरी 2006 में हमने निर्णे किया कि ऐसा ही आंदूलन को हम पूर विरोप में स्थापित करेंगे हमने खुद की सहस्था बनाई और उसका नाम रखा जैभीम नेटवर्क हमारी सहस्था का ये नाम बहुत ही महत्पूर्ण मैसेज बना क्योंकि हमारे दलित मेत्र एक दूसरे का अभिवादन जैभीम बोलकर करते हैं और उस समय जब बौधों के संख्या बढ़ी तो सोचा क कि चलो अपना स्कूल बनाते हैं फिर सोचा कौन सा नाम इसके लिए उचित रहेगा जैभीम नेटवर्क का स्कूल है तो डौक्टर अंबेट का स्कूल ही हो सकता है तो हमने 2007 में डौक्टर अंबेट का स्कूल की शरवात हंगेरी में की डौक्टर अंबेट कार ने दलित लोगों से कहा कि शहरों में जाओ क्यूंकि गाओं के महौल में आपके विकास के लिए बड़े शहरों जैसा पुशक बातावरण नहीं मिलेगा इसी कारण से हम गाओं में आया हैं इस शेत्र में बहुत ही करीबी है और यहां रहने की इस्थितियां बहुत ही बुरी है जिपसियों के बस्ती में आप देखेंगे कि घरों के इस्थिति बहुत ही बुरी है और सिक्षा का बड़ा आभाव है यहां केवल एक वैक्ति है जिसने हाँ इस मुन तक बढ़ाई की थी इस गाओं के जैसे हंगरी में अनिक गाओं है मध्यमवरगी गोरे लोगों ने यह गाओं छोड़ दिये हैं केवल बुजर्ग गोरे लोग ही यहां रहते हैं जो लोग इस गाओं को छोड़ नहीं पाए हैं वो काफी गरीब है और उनमें अधिकतर जिपसी लोग है इन गरीब लोगों के बहुत से बच्चे हैं जैसे की अफरिका या बिहार में गरीब परिवारों में होता है बड़े पैमाने पर गरीब घरों में इन प्रतिकूल परिस्थितियों में पैदा होने वाले बच्चे उनहीं परिस्थितियों में फस जाते हैं वे इस परिस्थिति से बाहर नहीं निकल पाते और उनके लिए यहां कोई अफसर नहीं है वे अपना पूरा जीवन बहुत ही अलग माहल में बिता देते हैं वे खुद से अलग या बाहर की दुनिया देखी नहीं पाते और डॉक्टरम बेट कर स्कूल का यही संदेश है कि चलो आजाद हो जाएं उफ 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 इसलिए हम उनके लिए नए द्वार खुलना चाहते हैं जहां वे पढ़ाई करें और शहरों में जाएं यूनिवर्सिटीज में जाएं नौकरिया पाएं हमने यहां सेकेंडरी स्कूल प्रोग्राम लाया है लेकिन हमारा ये लक्ष है कि इस सेकेंडरी स्कूल के बाध्यम से हम इन यूवाओं को शहरों में ले जाएं अब मैं डॉक्टर मेटकर स्कूल में सहायक अध्यापक के रूप में काम कर रहा हूँ जब मैंने अपनी हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी की तो मुझे लगा कि मैंने यहां आना चाहिए और इस काम में मदद करना चाहिए क्योंकि मुझे यह बेहत पसंद है मुझे लगता है कि यदि मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ तो उन्हें बता सकता हूँ कि उन्होंने अपना जीवन कैसे जीना चाहिए किस प्रकार का निर्ने लेना चाहिए शायद मैं उनके लिए एक उदाहरण बन जाओ वे मेरे जैसे ही जिपसी है इसलिए मैं हमेशा उनसे लगाओ महसूस करता हूँ मैं उनमें से एक हूँ एक जिपसी हूँ बाल विवा यहां एक बड़ी समस्या है फिर चाहे आपको अच्छे लगे या ना लगे यहां सामाने बात है सामने तह लड़कियों की शादी बारा या तीरा साल में हो जाती है फिर बच्चे होते हैं इसका उनकी सीहत पर असर होता है साथ ही उनका स्कूल जाना भी बंध हो जाता है यह बहुत ही अच्छी बात है कि डॉक्टर अमबेटकर हाई स्कूल यहां रोमा जिपसी बस्ती के बीच में है जिस स्चात्रा यात्रा की परिशानी से बच जाती है वे गरीब है वे यात्रा का भाड़ा नहीं दे सकते वो रोज स्कूल आने जाने का किराया नहीं दे पाते इसलिए यहां स्कूल होने से उनकी कुछ मूल जरूरत पूरी हो रही है जब स्कूल में होते हैं तो हम उनने कुछ भूजन देते हैं और उनके बच्चों को समालने में मदद करते हैं यहां कुछ महिलाएं हैं जो एक प्रकार की बालवारी चलाते हैं और बच्चों के साथ में यहां खेलते ही कूधते हैं मुझे लगता है कि यहां की जो सरकारी हाई स्कूल है या प्राइमरी स्कूल है उनमें से डॉक्टर मेटकर हाई स्कूल बहतर है यहां के स्थानी प्राइमरी स्कूल में लगबख सारे बच्चे जिपसी होते हैं जब स्थानी प्राइमरी स्कूल से हमारे बच्चे इस स्कूल में आते हैं तो वे पढ़ और लिख नहीं पाते, वे जो पढ़ते हैं वे समझ नहीं पाते, उन्हें पहाड़े नहीं आते, उन्हें कुछ मालूम ही नहीं होता। तो जब हमने अपना काम यहां शुरू किया, तो पहले साल हमें उनकी तैयारी करनी ही पड़ती है, हमें ये कौशले सिखाने होते हैं, उन्हें कैसे लिखना चाहिए, कैसे गिंती करनी चाहिए, इस तरह का भरोसा देना पड़ता है। विध्यार्थी आठ साल तक प्राइमरी स्कूल में बिताते हैं, और फिर भी उन्हें कुछ मालूम नहीं होता। शिक्षक बच्चों को पढ़ाना नहीं चाहते, क्योंकि वे जिपसी बच्चे हैं। वे आठ साल यहां बिताते हैं, और उन्हें कुछ नहीं आता। क्योंकि अन्हें चाहते हैं। 2009 में एक स्लुवाकियन संस्था हमारे गाउं में आई थी और उन्होंने स्टडी प्रोग्राम की शुरुवात की थी। मुझे समझ में आय था कि मेरे जीवन में परिवर्तन केवल शिक्षा के माध्यम से ही हो सकता है। हमने एक नाटक तयार किया। डक्टर अमबेटकर स्कूल ने मुझे उस नाटक को पेश करने के लिए आमंतरित किया। इसलिए मैं अपने लोगों के साथ उस स्कूल में गया और मुझे वह स्कूल बहुत ही पसंद आया। तीन साल पहले पोलिस हमारे बस्ती में आई थी और बस्ती के सभी लोगों की उन्होंने पिटाई की थी। उसके बाद हमत करके मैंने स्कूल के हेड मास्टर से पूजा की क्या मैं वहां जा सकता हूँ और अपनी शिक्षा की सुरुआत कर सकता हूँ। मेरे मात पिता ने यह स्कूल खोजा जो बहतर है। उन्होंने मुझे बताया कि यदि मुझे यह स्कूल पसंद नहीं आएगा तो मैं किसी दूसरे स्कूल में जा सकती हूँ लेकिन मुझे यह सच में बहुत पसंद आया। जब मैं डाक्टर अमबिटकर हाई स्कूल में गया तो पहले तीन मैंने मेरे क्लास के बच्चे मेरी नकल उतारते थे। क्योंकि सेकेंडरी स्कूल में कम उम्रे के बच्चों के बीच मैं ही अकेला तीस साल का आदमी बैठा था। लेकिन उसके बाद हम दोस्त बन गए और हम हम दोस्त हैं। यह स्कूल बहतर है क्योंकि आप लोग अलग हैं। आप शायद सामले रंगे हैं या अलग कपड़े पहनते हैं मुझे नहीं पता। लेकिन यह माइने नहीं रखता क्योंकि यह हर इंसान एक समान है। यदि मेरा दिन बुरा हो और मुझे वास्तों में बहुत बुरा लग रहा हो। यह मुझे घर पर कोई समस्य हो तो मेरे सिक्षक मेरी बहुत मदद करते हैं। वे हमें मदद करने का प्रयास करते हैं। वे मुझे बताते हैं कि किस तरह बहतर जीवन पाया जा सकता है। उधारण के लिए मैं वुदापेस्ट में युनिवर्शिटी जाना चाहती हूं। इस स्कूल में आने के पहले यहां नहीं चाहती थी। हमारे हाइ स्कूल में कुछ समय बिताने के बाद मैं अपने विद्यार्थियों में परिवर्टन देखता हूं। उधारण के तौर पर जब हम उन्हें डॉक्टर अंबेटकर के बारे में बताने की शुरुआत करते हैं। और कैसे वे गरीब परिवार से थे तो वे अपना संबंद उन से चोड़ पाते हैं क्योंकि वे भी गरीब परिवार से आते हैं। डॉक्टर मेटकर के बहुत से भाई बेहन थे और हमारे विद्यार्थियों के भी बहुत से भाई बेहन हैं। वे डॉक्टर मेटकर की परिस्थितियों की कल्पना कर सकते हैं उनके पास क्या था और उनकी परिस्थितियों को देख सकते हैं इसलिए मैं डॉक्टर मेटकर और उनके विचारों के बारे में बात करता हूँ तो वे उसे समझ सकते हैं वे उस विचारधारा से आसानी से जुड़ सकते हैं। यह अगला कदम है। जैभीम नेटवर्क और डॉक्टर अमीटकर स्कूल हंगरी के संस्थापक और इसे चलाने वाले लोग त्री रत्न बौध्ध महासंग के दम मित्र हैं। हम सभी मेरे मित्र धमचारी सुभूती से मिलें। जो त्री रत्न बौध्ध महासंग के जेश्ट सदस्य भी हैं। सुभूती जी हर साल इस स्कूल में आते हैं और स्कूल की प्रगती कैसी हो रही है। इसके बारे में इनके साथ चर्चा करते हैं, सलाह मश्वरा करते हैं और उन्हें धार्मिक विकास के लिए मदद भी करते हैं। हंगरी में विद्ध्यार्थी सामान ने इसकूल में आम तोर पर एक दूसरे के बिलकुल पीछे बैठते हैं, जिससे उन्हें सामने वाले विद्ध्यार्थियों की पीट नसर आती हैं। और टीचर की केवल आखें दिखाई देती हैं। लेकिन हमने सोचा ये परियापत नहीं है। हमने सोचा कि किसी बात को सीखने में सम्वात का होना एक महत्पूर्ण बात होती है। इसलिए हमने कुर्सियों को गोलाकार या अर्धचंद्राकार रूप में क्लास में रखा। केवल अपने टीचर को प्रतिसाद देने तक ही सिमित रहने के बजाए यदि वे सब को प्रतिसाद देते हैं तो वो बहत्तर है। क्योंकि यदि मैं उनके पीछे बैठा हूँ तो शायद मेरी बात उनके लिए महत्पूर्ण नहीं होगी। लेकिन यदि मैं उनमें से एक हूँ जो समान है तो मेरा मत शायद महत्पूर्ण हो सकता है। मुझे लगता है कि सरकार दौरा चलाई जा रही स्कूलों में मुख्य जो भेद है वह यह कि वे जिपसियों को सिखाना ही नहीं चाहते। वे सिर्फ हमें किताबे ठमा देते हैं और कहते हैं जो पढ़ना चाहते हो वह पढ़ो लेकिन डाक्टर अमबेटकर हाई स्कूल के सिख्षक चाहते हैं कि हम सेकेंडरी लेवल का डिपलोमा प्राप्त करें इसलिए जैसे भी संबहो वे हमें मदद करते हैं। विशे को समझाने के लिए ज्यादा समय देते हैं और आप इसका वास्तों में अनुभव करते हैं कि वे हमें मदद करने में पूरी तरह से प्रतिवद्ध हैं चवधा साल की उम्र में भी किसी मीडिया या किसी घटना को समय और इस्थान के रूप में पेश करना उन्हें नहीं आता इसलिए सबसे पहले हमने नक्षा खोला और हर बात को नक्षे के ऊपर रख दिया और इस समय के संदर्म में भी वही समस्या है इसलिए हमने हर कक्षाग में टाइम लाइन निर्मान किये और हर बात पूर्ण घटना और व्यक्ति को टाइम लाइन पर हम दिखाते हैं आप चित्रों को देख सकते हैं आप टाइम लाइन को देखते हैं डॉक्टर अम्बेटकर से संबंदित सभी बातों को हमने टाइम लाइन पर दिखाया है हर समय हम डॉक्टर अम्बेटकर के जीवनी विचारों के और नारों के संपर्क में आते हैं आप दिवारों पर नारों को देख सकते हैं डॉक्टर अम्बेटकर का जीवन चरित्र और उनके कायरे का अर्थ ऐसा कोई विशे हमारे हाई स्कूल में नहीं है लेकिन यह सभी जगा मौझूद है इतिहास के दृष्टी से वो वहाँ है और भुगोल में भी है हमारे विद्यार्थी हंगरी के दूसरे किसी भी हाई स्कूल के विद्यार्थियों की तुल्ना में भारत के बारे में अधिक जानकारी रखते हैं हम बुद्धम भी सिखाते हैं लेकिन वो हमारा मुख्यों देश नहीं है क्योंकि हमारे अधिकतर विद्यार्थी इसाई है जुड़ सकते हैं और ये मानवी अधिकार है भारत का स्तित्व हमारे स्कूल में बड़ा ही रोचक और महत्पूर्ण है वो यहां से दूर है ऐसी कोई बात नहीं है वो ऐसी बात है जो हर समय क्लासरूम में मौझूद है और हर समय हमारे करक्रम का हिस्सा होता है हम डॉक्टर अम्बेटकर के बारे में बहुत सी बाते यहां सीखते हैं और कल हमने ध्यान भी किया जब मैं ध्यान करती हूँ तो मुझे बहुत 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 महसूस होता है मैं बहुत तनाव मुक्त महसूस करती हूँ और मुझे शान्ती महसूस होती है इसलिए यह वास्तों में बहुत अच्छी बात है इस तोरों डॉक्टर अम्बेटकर हाई स्कूल में हंगरी के शिक्षा मंत्री भेट देने आये थे इस अफसर पर मुझे डॉक्टर अम्बेटकर जी के शिक्षा प्रणाली से कैसे वंचित और उत्पीडित लोगों का उत्थान हुआ इसके बारे में प्रस्तुति करण करने के लिए आमत्रित किया गया था इस कार्क्यम की शुरुआत खूब सूरत संगीत से हुई यह डॉक्टर अम्बेटकर स्कूल के शात्र थे करी जी करते हुआ हुआ हूआ झाली से क्षरे ज़ेह का उत्याँ गरीत लोगों से हुआ प्रसे का 16 रहन चर्णाल रगम सी लग्वाग हुआ है दोक्टर अम्बेटकर की शिक्षा नीती से अचूतों के जीवन में बहान परिवर्दन आया है आम्बेटकर आधनिक भारत की महानस्ती है जिनोंने नीती, मियम और सम्विधान बनाए है हमारी इस्थिती अच्छी है अभी हमारी नई शर्वात है लेकिन मुझे लगता है कि हमारे इस्थिती काफी अच्छी है हमारे जाता सुझादा विध्यार्ति मादिमीक सेकंडरे स्कूल की सिक्छा पूरी कर रहे हैं और विश्च विद्यारों में प्रवेश ले रहे हैं भारतियों की तुल्ण में ये कुछ भी नहीं है क्योंकि अग आपको बताऊं कि हमारे सौव विद्यार्थियों ने माद्मिक सिक्षा पूरी की तो आपके लिए ये आफ़ना के बराबर है लेकिन हमारे लिए ये बहुत बड़ी संख्या है अगले साल मादिमिक स्तर का डिप्लोमा मेरे पास होगा जिससे कि मैं एक सिक्षक बनने के मेरे सपने के एक कदम और नज्जीक पहुँच जाऊंगा मैं वुड़ापेस्ट में विश्विध्यालाय में जाऊंगी और अंतरास्टी सिक्षा का अध्यन करूंगी और अब हमारे साथ बहुत से महाराष्टियन मित्र हैं जो की हमें इस काम में मदद कर सकते हैं अब इससे आगे हम अकेले नहीं हैं भारत को हम दन्यवाद देना चाहते हैं क्योंकि डॉक्टर अंबेटकर के जीवन तथाकारिका अनुसरान करने वाले आंधोलन के उधारन के बगएर हम इस हाइश्पूल के निर्वान नहीं कर पाते डॉक्टर अम्बेटकर की मृत्यू नहीं हुई है क्योंकि यदि मैं आपकी आखों में देखता हूँ तो मैं उन्हें आपकी आखों में देख सकता हूँ और मैं डॉक्टर अम्बेटकर के जीवन के बारे में हंगरी के बहुत से डोगों को बताना चाहता हूँ और उन्हें पाकर हम खुशी और गरू महसुस करते हैं झालने कंसे चैणा हमें ठाकर खुशी और करते हैं हुश करक्षब करते हैं ओओ, 욥्यां Hey दो मुढने gradulars कमाँ, खुश्ता हम रिेिवाान और रणा करते हैं आपे उाज़ चिक